हाँ तो बच्चा लोग कैसे हो? अब तो दिखाई भी दे रहा हूँ। हम्म रिकॉर्डिंग रिकॉर्डिंग ऑन कर दिया हूँ, क्लास शुरू करते हैं।
Yes sir.
ठीक है, देखो आज की क्लास थोड़ा परेशान करेगी, मैं पहले ही वार्निंग दे रहा हूँ क्लास की शुरुआत में। ठीक है, सेमीकंडक्टर अगर अभी तक परेशान नहीं किया है तो आज से परेशानी थोड़ी सी शुरू होगी। ओके, इसलिए थोड़ा सतर्क रहें, ध्यान से सुने, फोकस रखें पूरी क्लास में। ठीक है, क्योंकि आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, आज हम पढ़ने वाले हैं junction transistor. Junction transistor. Sir ये जंक्शन ट्रांजिस्टर क्या होता है, तो ध्यान दीजिए। हमने जब डायोड बनाया तो हमने उसमें क्या खास चीज अचीव करी, अचीव क्या किया हमने? सर हमने दो अलग अलग तरीके की जो सेमीकंडक्टर्स थे उनको जोड़ दिया, जिससे एक साइड से बिहेवियर अलग हो गया और दूसरे साइड से बिहेवियर अलग हो गया। यही अचीव किया ना हमने। हम्म बोलो, अचीवमेंट तो ये है ना बेटा कि एक साइड का रेजिस्टेंस ज़्यादा, एक साइड साइड का रेजिस्टेंस कम है, उसका यूज़ करके अगर हम लोगों ने अलग अलग डिवाइसेस बना ली, अलग कहानी है, पर अचीवमेंट तो मेन यही था।
हाँ सर।
ठीक है, अच्छा एक बात बोलूँगा, प्लीज़ किस आ, अपने एच सी वर्मा से और अपने आ, कोई भी एक बुक मान लीजिए एस एल अरोड़ा से और प्रीवियस ईयर JEE Main के जो क्वेश्चंस हैं वो सॉल्व कर लीजिए। डायोड पर बेस्ड, डायोड पर बेस्ड सर्किट्स होते हैं, उनको सॉल्व कर लीजिए एक बार, फिर मैं कुछ क्वेश्चंस कराऊंगा। पहले खुद से ट्राई करेंगे, फिर मैं कराऊंगा, ज़्यादा इफेक्टिव होगा। मैं पिछली क्लास में बोलना भूल गया, इसलिए आज डिस्कस नहीं कर रहा हूँ। ठीक है, ओके।
Okay sir.
पिछली क्लास में मैंने डिस्क मैंने बोलना बोला नहीं सिर्फ इसलिए आज डिस्कस नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि पहले आप प्रैक्टिस करोगे आपको कन्फ्यूजन आएंगे बहुत ऊट पटांग से, उसके बाद मैं सॉल्व कराऊंगा तो बहुत ज़्यादा इफेक्ट आएगा। ठीक है, मैं एक भी क्वेश्चन कराई बिना आपको सॉल्व करने के लिए कह रहा हूँ, सर्किट पे based questions on diodes. Okay, ठीक है, चलो फिर जंक्शन ट्रांजिस्टर देख लेते हैं। आज शुरू करते हैं जंक्शन ट्रांजिस्टर। कल कल है ना आपकी अगली क्लास? कल ही है ना अगली क्लास, उसमें डिस्कस करेंगे।
हाँ सर।
ठीक है, उसमें डिस्कस करेंगे। चलो शुरू करते हैं फिर। ट्रांजिस्टर में क्या होता है ना, डायोड में क्या था, दो चीज़ें थी, एक तरफ पी एक तरफ एन। ट्रांजिस्टर में मतलब डायोड में क्या था, दो ही रेजिस्टेंस में क्या था, दो एंड पॉइंट्स थे, ए बी। डायोड में क्या हुआ, अभी भी एंड पॉइंट्स दो ही हैं, बस दोनों साइड से बिहेवियर अलग हो गया है, है ना। अच्छा, इस ट्रायंगल और इस लाइन में से पी कौन सा और एन कौन सा है बताइए तो, भूल गए?
सर लाइन वाला साइड नेगेटिव है, मतलब एन है, एन है और फिर पी।
नेगेटिव नहीं है, एन साइड है और ये पी साइड। हाँ चलो, अच्छा एक्चुअल में ये रजिस्टर ऐसा होता है या सिंपल वायर होता है? सिंपल वायर होता है ना ये, हम्म ठीक है। और डायोड कैसा होता है मालूम है? एक्चुअल में बताया था अपन ने, पढ़ाई अपन ने, क्या होता है, एक तरफ पी होता है और एक तरफ एन होता है, राइट। यही है ना कहानी अभी तक की जो अपन को मालूम है करंट कैरिंग डिवाइसेस के बारे में। ऑब्वियसली हमें इसके अलावा इंडक्टर भी पता है, कैपेसिटर भी पता है, सब कुछ मालूम है, but this is the basic जो हमें हमने अभी तक पढ़ा है, राइट। इसके अलावा हमारा जो जो ट्रांजिस्टर है इसके आगे जो है, इसमें एक नई चीज़ होगी जो आपने आज तक कभी नहीं देखी। वो नई चीज़ क्या होगी जो आपने आज तक कभी नहीं देखी? तो बेटा यहाँ पर दो एंड्स हैं, यहाँ पर दो एंड्स हैं, ट्रांजिस्टर के तीन एंड होंगे। कितने एंड होंगे? तीन एंड होंगे। सर तीन एंड कैसे होंगे? देखो तीन एंड कुछ बनाते उसको ऐसे, सिंबल उसका ऐसे है, ये भी हो सकता है, और मतलब इसमें गोला बना दो एक, और ये भी हो सकता है कि ठीक है, इसमें तीन एंड पॉइंट्स हो गए। इन तीनों एंड पॉइंट्स के नाम है, नाम पे बाद में जाएंगे, अभी बस सिंबल लिख दे रहा हूँ, E C B, E C B. और ये एक्चुअल में कैसा दिखेगा? एक्चुअल में ऐसा दिखता नहीं, बट आप सिंबॉलिकली फिर भी थोड़ा सा कुछ हद तक ऐसा देख सकते हो इसे।
N P N E B C. बस कॉपी कर लेना, बाद में दोबारा से एक्सप्लेन करूंगा इस पर, दोबारा आएंगे हम, अच्छे से आएंगे, ठीक है। मैं सिर्फ ये दिखा रहा हूँ कि आपका सिंबल ही पहली बार इतना आड़ा टेढ़ा है कि सिंबल याद करने में टाइम लगेगा, है ना। P N P E B और सी। पहली बार कोई डिवाइस आई आपके सामने जिसका सिंबल ही खतरनाक है, राइट। ये एरो बाहर है, एरो अंदर है, एक एन पी एन है, एक पी एन पी है, ई सी बी पता नहीं क्या है, राइट। इसको बस एक बार कॉपी कर लो, ठीक है। These are your transistors, ठीक है। ईमानदारी से बताऊं तो मुझे नहीं मालूम कि ये बना के ऐसा क्या फ़ायदा हुआ जो इसमें नहीं हो रहा है। मतलब ये इतनी मेहनत करूं उससे बड़ा मैं ये बना दूंगा। करना क्या है इसमें, एक स्क्वायर बना के दो लाइन खींचनी है, यहाँ पता नहीं एक लाइन खींचो, एक एरो बनाओ, एक एरो ऐसे बनाओ, एक एरो, समझ रहे हो कितनी मेहनत हो गई। यहाँ ज़्यादा आसान है ना, पर पता नहीं क्यों। बढ़ूँ आगे। ये आपका रेजिस्टेंस था, ये आपका डायोड है और ये है आपका ट्रांजिस्टर। कॉपी हो गया।
Yes sir.
तो देखो दो तरीके के ट्रांजिस्टर होते हैं, कौन कौन से, एन पी एन और पी एन पी, दो तरीके के ट्रांजिस्टर होते हैं, ठीक है। कितने तरीके के ट्रांजिस्टर होते हैं? दो तरीके के। पहले एक आ, कोई भी एक ट्रांजिस्टर बनाता हूँ या दोनों बना लेता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। मैं पहले एक एन पी एन ट्रांजिस्टर बना रहा हूँ। एन पी एन ट्रांजिस्टर जो है ट्रांजिस्टर, और बगल में बना दे रहा हूँ पी एन पी ट्रांजिस्टर। क्या है समझिए बात को, ये जो एनपीएन ट्रांजिस्टर है इसमें एक एन होगा, ये एन डोप्ड, मतलब एन डोप्ड क्या होता है, एन टाइप डोपिंग, डोपिंग में क्या होता है, क्या एक्स्ट्रा होता है, इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा होता है कि पॉजिटिव चार्ज एक्स्ट्रा होता है, मतलब होल्स एक्स्ट्रा होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स एक्स्ट्रा होते हैं। ये पी टाइप है और ये भी एक एन टाइप है। तीन तरीके के ट्रांजिस्टर्स को हमने चिपका दिया है। तो सर ठीक है, इसमें से इसको मैं कह रहा हूं, अच्छा तीन टर्मिनल लगा दिया यहाँ पे, इसको हम कह रहे हैं एमीटर। क्या कह रहे हैं? एमीटर। ठीक है, इसको क्या कह रहे हैं? एमीटर। इसको कह रहे हैं बेस। क्या कह रहे हैं इसको? बेस। और ये क्या है? कलेक्टर। ठीक है, तीन है ना एनपीएन, तो तीन नाम होंगे, एक का नाम है एमीटर, एक का नाम है बेस और एक का नाम है कलेक्टर। ओके, सिमिलरली पीएनपी में भी सेम कहानी है, इसलिए यहाँ पे क्या लिखा था मैंने, ई सी बी, याद आया? सेम कहानी आपके पीएनपी में भी है। ये आपका पी, ये एन, ये पी, इसमें ये आपका एमिटर है, ये आपका बेस है और ये है आपका कलेक्टर। बेस हो गया, ये एमिटर हो गया और ये कलेक्टर का टर्मिनल हो गया। ठीक है, ये जो एनपीएन ट्रांजिस्टर है चाहे पीएनपी ट्रांजिस्टर हो, देखो सर्कल बनाने से ना ज़्यादा कंफ्यूजिंग हो जाता है, हालांकि सर्कल सिंबल में है तो हम सर्कल बनाएंगे, पर इस बार नहीं बना रहा हूँ मैं। ठीक है, एनपीएन ट्रांजिस्टर जो है उसमें आपका एक एर एक ऐसे बनेगा, एक ऐसे बनेगा, ये बेस हो जाएगा, उस पर दो लाइन खींचेंगी। ये जिस पे एरो बना है वो एमिटर है और जिस पे एरो नहीं बना है वो कलेक्टर है। ठीक, गोला बनाते हैं हम लोग, मैं नहीं बना रहा हूँ क्योंकि उसके बिना ज़्यादा क्लीन दिखता है ये। ठीक है, कई जगह मैंने देखा बिना गोले के बुक्स में भी बनाया हुआ है और मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है, बट ठीक है। आ, दूसरा है आपका ये बेस रहा, ये इमीटर अंदर की तरफ एरो है, कलेक्टर में कोई एरो नहीं है। ठीक है, अगर एरो बाहर की तरफ है तो वो एन पी एन टाइप है, और अगर एरो अंदर की तरफ है तो पी एन पी टाइप है। सर इसके पीछे क्या लॉजिक है, एरो ऊपर नीचे करके हमको इतना कंफ्यूज क्यों कर रहे हैं, दो सिंबल इतने आसपास में बना दिए, हमको कैसे याद रहेगा? सब याद हो जाएगा धीरे धीरे करके, चिंता ना करो। आगे जाके कुछ आएगा, कुछ पढ़ेंगे हम जिससे ये सिंबल याद हो जाएंगे कि कब एरो बाहर बनाना है, कब एरो अंदर बनाना है। अब इतना समझ लो, एक पे एरो बनेगा, एक पे एरो नहीं बनेगा। जिस पे एरो बनेगा वो एमिटर है, जिस पे एरो नहीं बनेगा वो कलेक्टर है। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत?
नहीं सर,
कैसे नहीं दिक्कत है? मैं तो पढ़ा था, मेरा दिमाग खराब हो गया था ये पढ़ के कि सर एमिटर भी एन है, कलेक्टर भी एन है, तो दोनों में अंतर क्या है? मैं इसको एमिटर और इसको कलेक्टर क्यों नहीं बोल सकता हूं, या इसको एमिटर और इसको कलेक्टर क्यों नहीं बोल सकता हूं? हम्म,
क्योंकि एमिटर एमिट कर रहा होगा, कलेक्टर कलेक्ट कर रहा होगा।
नहीं, वो ऐसा कुछ भी नहीं है, वो आगे चल के देखेंगे। ठीक है, हाँ ठीक है, बट क्यों इससे एमिट होगा और इससे कलेक्ट होगा जब दोनों एन है तो? क्यों इससे एमिट होगा और इससे कलेक्ट होगा जब दोनों पी है तो? ठीक है, कॉपी करो ध्यान से। हाँ कॉपी हो गया, ज्यादा तो था नहीं। हम्म,
हाँ सर,
दोनों में कुछ ना कुछ अंतर तो होना चाहिए ना, किसी एक को एमिटर और एक को कलेक्टर बोलने के लिए। हम्म, बोलो, होना चाहिए कि नहीं?
होना चाहिए।
चलो आगे बढ़ते हैं।
एमीटर क्या होता है? एमीटर होता है लॉन्ग, लंबा होता है, रिलेटिवली पतला होता है, रिलेटिवली पतला नहीं बोलना चाहिए, बोलूँगा लेस क्रॉस सेक्शन एरिया होता है, ठीक है, रिलेटिवली कम क्रॉस सेक्शन एरिया होता है आपके एमीटर का। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज है हाईली डोप्ड होता है, हाईली डोप्ड, ओके, डोपिंग बहुत ज़्यादा होती है, कोई दिक्कत? हम्म, बेस जो है आपका ये थिन होता है but large cross section area होता है, ठीक है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज लाइटली डोप्ड होता है, डोपिंग बहुत कम होती है आपके बेस में। और आपका जो कलेक्टर है, कलेक्टर क्या करता है? तो सर कलेक्टर आपका ब्रॉड होता है, आ, मतलब क्या बोलेंगे, लार्जेस्ट क्रॉस सेक्शन एरिया होता है, ठीक है, और मॉडरेटली डोप्ड होता है। सर इस सबसे क्या हुआ, देखो मैं जो बनाने जा रहा हूँ पिक्चर, ये अभी भी जो मैं, मैंने सिर्फ ऊपर जो पॉइंट्स लिखे हैं उनके हिसाब से बना रहा हूँ, एक्चुअल पिक्चर इससे थोड़ी और डिफरेंट होती है, ठीक है। ये है आपका एमीटर जो हाईली डोप्ड है, हाई डोपिंग। मान लीजिए ये एन साइड है, एन टाइप का, का मीटर है। एन पी एन ज़्यादा यूज़ करते हैं, पी एन पी कम यूज़ करते हैं, क्योंकि एन पी एन में क्या है कि जो मेजर चार्ज कैरियर्स हैं वो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं जो आसानी से मूव करते हैं, और पी एन पी में जो मेजर चार्ज कैरियर्स हैं वो होल्स हैं जिनका मोबिलिटी थोड़ा कम होता है। तो N most of the cases में एन पी एन यूज़ करते हैं, पी एन पी का भी यूज़ है, कई स्पेसिफिक यूजेज हैं पी एन पी के, पर मोस्ट ऑफ द केसेज में हम लोग N P N transistor use करते हैं। ओके सायंतन बेटा बड़ी मुश्किल हो जाएगी अब, अब इस क्लास में आपको। चलो इसके बाद क्या आएगा, बेस आएगा। जो बेस बहुत ही पत, हाँ बेटा,
सर सर रिकॉर्डिंग हो रही है ना?
हाँ रिकॉर्डिंग हो रही है, एक बार फिर से चेक कर लेता हूँ।
ठीक है सर।
हाँ रिकॉर्डिंग हो रही है। जो बेस है वो बहुत ही पतला होता है। पता है बेस कितना पतला होता है? थिन का मतलब क्या है? फ्यू माइक्रोमीटर, ठीक है, बहुत ही कम, फ्यू माइक्रोमीटर में होता है, मतलब ट्वेंटी थर्टी माइक्रोमीटर्स के आसपास आता है, ठीक है, इतना पतला होता है ये बेस। और उसके बाद आपका जो कलेक्टर होता है वो कुछ ऐसा है। इसकी लेंथ उतनी ज़्यादा होना ज़रूरी नहीं है, लेंथ से कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ता एक्चुअली इसमें। ये आपका बेस हो गया और ये आपका कलेक्टर हो गया। ओके, कलेक्टर ये लाइन एक्स्ट्रा बन गई मुझसे, चलो एक काम करता हूँ मिटा ही देता हूँ, ठीक है। इसके बाद क्या करते हैं हम लोग, एक टर्मिनल इसमें बिठा देते हैं, एक टर्मिनल इसमें बिठा देते हैं और एक टर्मिनल इसमें बिठा देते हैं, ठीक है। ऑब्वियसली अच्छा मैंने थोड़ा गलती किया है, इसको सी को मैं ऊपर लिखूंगा और अंदर में लिखूंगा एन पी एन। ओके, ये आपका इमीटर टर्मिनल है, ये आपका बेस टर्मिनल है और ये आपका कलेक्टर टर्मिनल है। कोई दिक्कत है किसी को इस डायग्राम में? इसका मोर रियलिस्टिक डायग्राम आपकी बुक्स में है, आ, मैं वो भी बना देता हूँ बोलोगे तो, कुछ हद तक कॉपी करने की कोशिश कर रहा हूँ।
इसको कॉपी मत करना क्योंकि इतना आपको कोई बनाना नहीं होगा, मैं सिर्फ आपको दिखाने के लिए बना रहा हूँ। देखो ये जो येलो वाला है ना, ये वायर्स है, ओके, समझ में आया? ये जो येलो वाला है ये सिर्फ वायर्स है। ये आपका एमीटर का टर्मिनल है, ये आपके कलेक्टर का टर्मिनल है। एक्चुअल में ये आपका एमीटर है, ये आपका बेस है और ये आपका कलेक्टर है। एमीटर कैसा है? एन टाइप है। कलेक्टर कैसा है? पी टाइप है। और ये कैसा है? फिर से एन टाइप है। समझ में आया? और ये जो दोनों के बीच डिस्टेंस है ना, बहुत ही कम है, फ्यू माइक्रोमीटर्स है। दिस इज मोर रियलिस्टिक कि कैसा ये दिखता है, बट हमारा काम इससे हो जाएगा, इससे हमें सब कुछ समझ में आ जाएगा। ठीक है बेटा।
सर इसमें तो कलेक्टर का क्रॉस सेक्शन बड़ा नहीं है सबसे।
देखो इफेक्टिवली बड़ा है क्योंकि यहाँ से जब इलेक्ट्रॉन्स ऐसे जाएंगे ना, तो इलेक्ट्रॉन्स को बेस का क्रॉस सेक्शन तो इतना ही मिला और कलेक्टर का क्रॉस सेक्शन ज़्यादा मिला। मिला कि नहीं मिला?
हाँ हाँ।
ठीक है, हमारा काम इससे हो जाएगा, परेशान मत हो। ये बढ़िया डायग्राम है। अब देखो मैं ये डायग्राम, ये फोटो अपने दिमाग में रखना, मैं बार बार ये वाली फोटो नहीं बनाऊंगा, मैं बार बार सिंपल फोटो बनाऊंगा, एक रेक्टेंगल बना के उसके अंदर एक पी डाल दूंगा। ठीक है, ओके बेटा।
अपने दिमाग में ये वाली पिक्चर रखोगे सबसे बढ़िया काम करेगी। ये वाले क्या सिर्फ कंफ्यूजन क्रिएट करेगी, क्या लिखा हुआ है भगवान जाने, है ना। हमको रियलिस्टिक व्यू नहीं चाहिए, हमें सिंपलिस्टिक व्यू चाहिए जिससे काम हो जाए, जिससे कॉन्सेप्ट समझ में आ जाए। रियलिस्टिकली तो इसको कैसे जोड़ते हैं, क्या करते हैं, वो सब आ जाता है ना टेक्निकलिटी में। मतलब कैसे आप दो टाइप के जंक्शंस को, सॉरी दो टाइप के सेमीकंडक्टर को जोड़ोगे सच that contact अच्छा रहे और पूरा का पूरा इलेक्ट्रॉन्स और होल्स जो हैं एक जगह से दूसरी जगह मूव करने के लिए अच्छे से फ्री हो, राइट। ये भी तो अपने आप में प्रॉब्लम है कि नहीं है? पता चला आपने फेविकॉल लगा दिया तो फेविकॉल बीच में इंसुलेटर हो गया, खत्म हो गई बात, राइट या रॉन्ग?
Right sir.
अब रियलिस्टिकली बहुत कुछ अलग होता है। आपको क्या है कि एक्चुअल में फिजिक्स कैसे वर्क करती है वो देखेंगे। फैब्रिकेशन अपने आप में एक अलग ही डिपार्टमेंट है, ठीक है। बढ़े आगे,
Yes sir.
चलो फिर। तो हम लोग बात कर रहे थे सेमीकंडक्टर्स की, हम लोग बात कर रहे थे ट्रांजिस्टर्स की। ट्रांजिस्टर में हमारे पास हम आ, एक सिंपल सा अब हम एक्शन पढ़ेंगे, action of N P N transistor. Action का मतलब कैसे काम करता है ये, how does it act, ठीक है। अगेन बता दे रहा हूं मैं, इसमें मैं एक स्पेशल तरीके का कनेक्शन यूज करने वाला हूं जिसको हम कहते हैं in common base configuration. Common base configuration में मतलब समझ में कुछ नहीं आ रहा होगा आपको, मुझे पता है, कोई बात नहीं, don't worry. हम लोग क्या करेंगे, बात समझिए। हम लोग ये अपना ट्रांजिस्टर लेंगे जिसमें बीच में क्या है, ध्यान दीजिएगा ये डिप्लीशन रीजन नहीं है, ये अभी डायोड नहीं चल रहा है, ठीक है। यहाँ पर क्या है, P है और यहाँ पर N है, यहाँ पर भी N है। ध्यान दीजिएगा अभी भी डिप्लीशन रीजन है, एक यहाँ पर और एक यहाँ पर, हाँ या ना, है ना अभी भी डिप्लीशन रीजन, तो वो तो बनेंगे ना, जब N और P को जोड़ोगे डिप्लीशन रीजन तो बनेगा ही बनेगा, क्योंकि डिफ्यूजन करंट आएगा ही आएगा, ड्रिफ्ट करंट आएगा ही आएगा, राइट। बोलो अभी भी डिप्लीशन रीजन है जो डायोड में पढ़ा था हमने, बस उसको हम ड्रॉ नहीं कर रहे हैं क्योंकि हमने डायोड पढ़ लिया, अब हम उसके रिजल्ट्स को डायरेक्टली यूज़ करेंगे यहाँ पे। ओके, क्योंकि आपका लेफ्ट साइड वाले को मैं इमीटर बोल रहा हूँ, इसको मैं बेस बोल रहा हूँ, इसको कलेक्टर बोल रहा हूँ, तो क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स हैं, इसमें थोड़े बहुत होल्स हैं और इसमें थोड़े से इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो बताइए सबसे ज़्यादा चार्ज कैरियर्स किसके पास है?
एमिटर।
इसीलिए उसका नाम एमिटर है, ठीक है, क्योंकि चार्ज कैरियर्स असली में यहीं से निकलने वाले हैं, तो ये चार्ज कैरियर्स को एक तरीके से एमिट करेगा।
हाँ
ओके बेटा, समझ में आ गई बात?
यस सर.
ये एमिटर अपना एन है, बेस अपना पी है और कलेक्टर अपना फिर से एन है। अब देखिए जो मैं एनपीएन में पढ़ा रहा हूँ सेम टू सेम बात पीएनपी में वैलिड होगी, एक्सेप्ट फॉर ई की जगह एच बनाओगे, एच की जगह ई बनाओगे। ओके, कोई दिक्कत? हम्म, कोई दिक्कत?
No sir.
No sir.
अब ध्यान दीजिए, आपका जो इमीटर बेस जंक्शन है, ये वाला जो जंक्शन है, ये जंक्शन है ना इमीटर और बेस के बीच में, वैसे जैसे किसी भी डायोड में जंक्शन होता था, this emitter base junction is forward bias.
हाँ
क्यों? क्योंकि हम चाहते हैं कि करंट फ्लो करे, फॉरवर्ड बायस्ड, हम चाहते हैं कि करंट फ्लो करे, इसलिए हम चाहते हैं जहां सबसे ज़्यादा चार्ज कलेक्टर्स हैं, चा-, चार्ज कैरियर्स हैं, वहां पे फॉरवर्ड बायस हो। ओके बेटा, जिसका करंट ज़्यादा है। ओके बेटा, समझ में आ रही बात? हम्म, याद रहेगा? देखो बेटा, मैं याद कराने की कोशिश कर रहा हूँ, I hope फ़ायदा हो रहा है, नहीं तो फिर मैं फटाफट नि-, नि-, निकाल देता हूँ। याद हो रहा है कि नहीं हो रहा? थोड़ा बहुत। एमिटर बेस जंक्शन क्या है? फॉरवर्ड बायस है। तो इसका मतलब ये तो एन साइड है और ये पी साइड है, तो बैटरी कैसे लगेगी बताइए? पॉजिटिव टर्मिनल ऊपर लगाऊं कि नीचे लगाऊं बैटरी का?
नीचे।
ये हो गया आपका फॉरवर्ड बायस। ओके, फिर कह रहे हैं कि जो बेस कलेक्टर जंक्शन है, बेस कलेक्टर जंक्शन It is reverse biased. Base collector junction कैसा है? बेस और कलेक्टर का जंक्शन रिवर्स बायस्ड है। मतलब यहाँ पे बैटरी कैसे लगेगी बताइएगा तो? पॉजिटिव टर्मिनल ऊपर लगेगा कि नीचे?
ऊपर।
एन साइड पे पॉजिटिव टर्मिनल लगा दो, पी साइड पे नेगेटिव टर्मिनल लगा दो। ये हो गया आपका बिल्कुल बेसिक, बिल्कुल बेसिक कनेक्शन, सबसे basic connection NPN junction transistor का in common configuration, common base configuration. तो कॉमन बेस क्यों कहते हैं? क्योंकि सर बेस डायरेक्टली एमिटर से भी कनेक्टेड है और बेस डायरेक्टली कलेक्टर से भी कनेक्टेड है। हाँ या ना? समझ में आई बात? समझ में आया कि नहीं?
हाँ सर आया।
आ गया? अब देखो, क्योंकि ये फॉरवर्ड बायस है, क्योंकि ये फॉरवर्ड बायस है, क्या होगा? यहां से इलेक्ट्रॉन्स उधर की तरफ पुश होंगे, मतलब करंट बेसिकली ऐसे आएगा, है ना? करंट किधर से किधर जाएगा? अंदर पी से एन की तरफ, क्योंकि फॉरवर्ड बायस है, हाँ या ना? बोलो। या इलेक्ट्रॉन जाएंगे उधर की तरफ, तो इलेक्ट्रॉन्स उधर गए, इलेक्ट्रॉन्स किधर गए?
हाँ सर।
इस तरफ, ठीक है। जब इलेक्ट्रॉन्स इधर गए तो ध्यान दीजिएगा, ये बहुत पतला है, है ना, और एरिया बहुत बड़ा है, राइट। तो इलेक्ट्रॉन जो खूब तेजी से इधर गए, क्योंकि इधर फॉरवर्ड बायस है, इलेक्ट्रॉन्स एक्सेलरेट होते हुए डर करके उधर निकले, वो सब इनर्शिया की वजह से, मतलब ऐसे इनर्शिया बोलना नहीं चाहिए यहाँ पे, बट मान लो थोड़ा, क्योंकि इनर्शिया तो बहुत ही कम है, क्योंकि आपको पता है कि जो स्पीड होती है इलेक्ट्रॉन्स की बहुत ही कम होती है, होती कि नहीं होती? हम्म, जो ड्रिफ्ट वेलोसिटी है वो तो sir point one centimetre per second की ऑर्डर की होती है ना। हम्म,
हाँ।
बट फिर भी मान लो कि इनर्शिया के, ये तो ये तो माइक्रोमीटर में है, तो सेंटीमीटर पर सेकंड बहुत हो गई स्पीड, राइट। तो इनर्शिया की वजह से वो इलेक्ट्रॉन्स तुरंत इस जंक्शन तक पहुंच जाएंगे, पहुंच जाएंगे कि नहीं पहुंच जाएंगे? क्योंकि बहुत पतला है, राइट। अब इस जंक्शन पे जैसे ही पहुंचे, ये जंक्शन में क्या है? रिवर्स बायस। इस जंक्शन पे क्या है? रिवर्स बायस, इसलिए वो इलेक्ट्रॉन्स आगे भी चले जाएंगे, हाँ या ना?
सर वो इनर्शिया वाला पॉइंट फिर से बोलिए ना।
देखो यार, आप सब, आपको ही पता है, मुझको ही पता है कि जो इलेक्ट्रॉन्स की जो मैक्सिमम वेलोसिटी है वो रैंडम होती है, राइट। जो रैंडम स्पीड्स होती है वो ten to power six metre per second के ऑर्डर, के ऑर्डर की होती है, और ड्रिफ्ट वेलोसिटी जो होती है वो सिर्फ zero point one centimetre per second के ऑर्डर की होती है।
हाँ।
तो इनर्शिया कुछ खास नहीं है, बट ये जो जंक्शन है ये बहुत ही, सॉरी, ये जो पी टाइप है, जो बेस है, ये बहुत ही पतला है, माइक्रोमीटर बोला था ट्वेंटी माइक्रोमीटर, राइट। हम्म,
हाँ।
काफ़ी पतला है, इसलिए इलेक्ट्रॉन फिर भी इनर्शिया की वजह से इस जंक्शन को जैसे ही क्रॉस करेगा वो ऑलमोस्ट इस जंक्शन में पहुँच जाएगा। पहुँच जाएगा कि नहीं पहुँच जाएगा? हम्म,
हाँ सर, पहुंच जाएगा।
ऊपर से इधर का एरिया भी बड़ा है तो उधर जाने की जगह भी बहुत ज़्यादा है, इधर का एरिया बहुत छोटा है, है ना, ये तो बहुत पतला है ना, राइट या रॉन्ग? वैसे ही बता दूँ, इनर्शिया का वाला कोई रोल है नहीं, मैंने बस आपको याद कराने के लिए बोल दिया है।
राइट।
होगा ये कि क्योंकि इधर का एरिया ज़्यादा है और इधर का एरिया कम है, इसलिए ज़्यादातर इलेक्ट्रॉन इधर से निकलेंगे, बहुत कम इलेक्ट्रॉन इधर से निकलेंगे, हाँ या ना? हम्म, बोलो बोलो।
हाँ सर।
अब देखो इलेक्ट्रॉन अगर इधर आए, ध्यान दीजिएगा, अच्छा इधर थोड़े से इलेक्ट्रॉन, थोड़े से इलेक्ट्रॉन इधर भी आएँगे, राइट। इलेक्ट्रॉन अगर उधर गए तो इसका मतलब क्या हो गया, करंट किधर है, इधर है, हम्म बोलिए। तो यहां पर करंट आया इस तरफ, ये क्या हो गया, आई ई, एमीटर करंट। क्या हो गया ये, एमीटर करंट हुआ कि नहीं? जो इलेक्ट्रॉन्स इधर से इधर गए वो अल्टीमेटली इधर से बाहर निकलेंगे, तो इधर करंट हो गया इस तरफ और यहां पे करंट हो गया इस तरफ, थोड़ा सा करंट। यस और नो बोलिए।
Yes sir.
सो हमने यहां क्या देखा, देखिए समझिए, हमने देखा कि इधर से कुछ करंट अंदर जा रहा है आई कलेक्टर, और इधर से कुछ करंट अंदर जा रहा है आई बेस, यस और नो? और अगर आप सिंपल किरचॉफ्स लॉ भी लगा दोगे तो आप क्या बोल सकते हो, I E is equal to I B plus I C, लिख सकते हो कि नहीं लिख सकते हो? आप इलेक्ट्रॉन्स काउंट करके भी बोल सकते हो, आप किरचॉफ्स लॉ से भी बोल सकते हो, राइट। किरचॉफ्स लॉ सोचने में आसान है इसलिए वही यूज करते हैं, है ना? कोई दिक्कत? कोई दिक्कत?
No sir.
अब समझो सिंबल, सिंबल क्यों था एनपीएन ट्रांजिस्टर का वैसा, ये तो बेस हो गया सर। अब दो बचे, एक एमीटर और एक कलेक्टर। एक एमीटर है, एक कलेक्टर है। कलेक्टर में एरो नहीं लगाते, एमीटर में एरो लगाते हैं क्योंकि एमीटर मेन है, उसके पास सबसे ज़्यादा चार्ज कैरियर्स हैं। और एमीटर से करंट किधर जा रहा है, इधर जा रहा है ना, बाहर निकल रहा है ना, इसलिए इस एमीटर में एरो ऐसे लगाएंगे। समझ में आ गया? हम्म, this is your N P N.
हाँ सर।
अब सिंबल याद रहेगा कि अभी भी गड़बड़ करोगे सिंबल में? हम्म,
याद रहेगा।
कॉपी कर लीजिए, कोई दिक्कत?
सबको समझ में आया कि नहीं?
हाँ सर, समझ गए।
समझ गए? तो आगे बढ़ जाऊं?
Yes sir.
तो एनपीएन ट्रांजिस्टर की वर्किंग समझ में आ गई। देखो पीएनपी का भी लिखवा सकते हैं, लेकिन पीएनपी में कोई फर्क नहीं है, बस यहाँ इलेक्ट्रॉन की जगह क्या लिखोगे, होल, होल की जगह क्या लिखोगे, इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। पर मेन चीज क्या है, मेन चीज क्या है बताइए <clears throat> sir?
Sir current का डायरेक्शन
हाँ, करंट का डायरेक्शन उस होल पीएनपी में क्या होगा, अंदर की तरफ होगा, इसलिए सिंबल एरो अंदर की तरफ लग जाएगा। समझ में आया? हम्म, अब बात समझिए। इसके बाद हम लोग एक चीज और समझिएगा, ये जो आपका, क्योंकि most of the current collector में गया था, most of the electrons collector में गए थे, आपका जो आईसी है ना, that is approximately 95% to 99% of IE, ठीक है। और आपका जो आईबी है वो कितना बचा, 1% to 5% of IE. Okay बेटा, एंड this fraction कि कितना करंट कलेक्टर में जाएगा और कितना करंट बेस में जाए, जाएगा, वो जो रेशियो है ना, वो एक गिवन ट्रांजिस्टर के लिए कांस्टेंट रहता है। Okay, and that ratio is almost the ratio of this, almost in the, almost in this ratio, this ratio, this area and this area, area के रेशियो में रहता है वो। ओके, क्योंकि रैंडमली जा रहे हैं इलेक्ट्रॉन अल्टीमेटली, इलेक्ट्रॉन अल्टीमेटली कैसे जा रहे हैं, रैंडमली। हालांकि यहाँ पर जो रिवर्स बायस है वो हेल्प कर रहा है, इसलिए फिर भी एरिया के मुकाबले बेटर रेशियो हो जाएगा आईसी का, बट मोस्टली जो डोमिनेटिंग फैक्टर वो क्या है, एरिया है, जिसकी वजह से आईसी बड़ा है आईबी के मुकाबले। हालांकि ये चीज़ आपकी बुक्स में मेंशन नहीं है, वो लिखा, क्या लिखा यहाँ पे, क्योंकि रिवर्स बायस इसलिए ज़्यादा होता है, वो भी सही है, रिवर्स बायस भी इसका एक बहुत बड़ा फैक्टर है, पर एरिया भी उतना ही बड़ा फैक्टर है, ऐसा समझ लो। और एक गिवन ट्रांजिस्टर के लिए ये जो कितना परसेंट करंट कलेक्टर में जाएगा और कितना परसेंट करंट बेस में जाएगा, बेस से निकलेगा, ये ऑलमोस्ट कांस्टेंट होता है एक गिवन ट्रांजिस्टर के लिए। ओके बेटा, समझ में आया? कोई दिक्कत?
सर रैंडमली जा रहा है तो हर बार एक कैसे हो सकता है?
क्योंकि लार्ज है ना बेटा, प्रोबेबिलिटी वाली प्रोबेबिलिटी काम करती है ना, large number of electrons and holes होता है ना, होता है ना। हम्म,
हाँ सर।
वो हम लोग, मेरे कहने का मतलब यहाँ जो बैटरी लगी है उससे ऑलमोस्ट इंडिपेंडेंट है, गिवन कि यहाँ पे फॉरवर्ड बायस है और यहाँ पे रिवर्स बायस है। ओके, कोई दिक्कत? कोई दिक्कत?
No sir.
चलो अब देखो, हमारे पास आ, दो फैक्टर्स हैं, alpha and beta parameters, alpha and beta parameters. Okay, basically alpha क्या है? अल्फा को हम लोग, अब मैं लिख दे रहा हूं बस, लिखते हैं क्या, इसका नाम है current gain in common base configuration. Gain का मतलब हम रेशियो के बारे में बात कर रहे हैं, एक इनपुट करंट होगा, एक आउटपुट करंट होगा। आगे अभी पहले बता दे रहा हूँ, आगे चल के देखेंगे उसको। एक इनपुट करंट होगा, एक आउटपुट करंट होगा, ठीक है। तो आ, अल्फा क्या है? Output current upon input current है। और कॉमन बेस कॉन्फ़िगरेशन में आउटपुट किसको बोलते हैं? आउटपुट बोलते हैं आईसी को, और इनपुट किसको बोलते हैं? इनपुट बोलते हैं आई ई को। ओके, तो अल्फा कितना हो गया? आईसी बाय आई ई। कोई दिक्कत? बीटा हो गया, बीटा का नाम है current gain in common emitter configuration. Okay, beta की डेफिनेशन क्या है? तो ये है sir I C upon I B. Okay, ये अल्फा कितना होगा सर? ये होगा 0.95 से लेकर 0.99 तक। और बीटा कितना होगा? तो सर बीटा होगा 19 से लेकर 100 तक। समझ में आई बात?
मतलब ट्वेंटी टू हंड्रेड बोल लो, रफली नाइनटीन बोल दिया क्योंकि बस नंबर, क्योंकि जीरो, वहाँ जीरो पॉइंट नाइन फाइव लिखा इसलिए यहाँ नाइनटीन लिख दिया। समझ में आ रही बात? क्योंकि अगर नाइन्टी फाइव परसेंट आई सी हुआ तो आई बी कितना हुआ, फाइव परसेंट, तो नाइन्टी फाइव बाई फाइव कितना हुआ, नाइनटीन हुआ। उसको ट्वेंटी टू हंड्रेड लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। समझ में आया कि नहीं आया कॉन्सेप्ट? हम्म,
सर ये वाला पार्ट नहीं समझ आया।
नाम में कंफ्यूजन है या इसमें कंफ्यूजन है कि ये कैसे आया नंबर?
सर दोनों।
नाम में तो छोड़ दो, नाम तो बस नाम है अभी अभी के लिए, उससे ज़्यादा नाम की कोई वैल्यू नहीं है, बस लिखवा रहा हूँ ताकि जब रिवीजन करोगे तो समझ में आएगा, ठीक है। अल्फा क्या है? आई सी बाय आई ई। अल्फा क्या है? आई सी। ये डेफिनेशन है, ये अल्फा की डेफिनेशन है और ये बीटा की डेफिनेशन है, ओके। इसमें समझने लायक कुछ नहीं है। अगर आप बोलोगे सर इसको समझाओ तो मैं नहीं समझा सकता, ओके, ठीक है।
Okay sir.
अब इसकी वैल्यू मैं बोल रहा हूँ जीरो पॉइंट नाइन फाइव से जीरो पॉइंट नाइन नाइन होगी। क्यों? क्योंकि मैंने आपको क्या कहा था, नाइन्टी फाइव परसेंट से लेकर नाइन्टी नाइन परसेंट इलेक्ट्रॉन्स जो है वो कलेक्टर में चले जाते हैं, राइट।
हाँ।
अब समझो अगर नाइन्टी फाइव परसेंट कलेक्टर में गए तो बेस में कितने गए, पाँच परसेंट, तो नाइन्टी फाइव अपॉन पाँच कितना हुआ, नाइनटीन हुआ।
हाँ।
हम्म,
हाँ हाँ हाँ।
और अगर नाइन्टी नाइन परसेंट इसमें गए तो एक परसेंट इसमें गए तो नाइन्टी नाइन में वन कितना हुआ, नाइन्टी नाइन हुआ, उसको मैंने हंड्रेड लिख दिया यार। ट्वेंटी, आप एक काम करो इसको ट्वेंटी टू हंड्रेड लिख लो यार, कोई कंफ्यूजन वाली बात ही नहीं रहेगी, ठीक है।
ठीक है sir.
And this these numbers are, फिर से लिख दे रहा हूं, these numbers are constant for a given transistor with proper biasing. अगर बायसिंग प्रॉपर है मतलब emitter base junction forward bias है और base collector junction reverse biased है, तो फिर ये जो रेशियो है ये कांस्टेंट रहता है एक गिवन ट्रांजिस्टर के लिए, ठीक है। यहां तक तो किसी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए मेरे ख्याल से। बायसिंग बढ़ू आगे,
सर एक मिनट लिख रहे हैं।
सर कॉमन एमिटर कॉन्फ़िगरेशन कहा था, दोनों में तो बेस ही कॉमन था ना।
मैंने अभी तक पढ़ाया नहीं है, अब पढ़ाऊंगा,
अच्छा।
ठीक है।
ठीक है।
बस मैंने ये दो फैक्टर्स आपको बता दिए जिससे कि मतलब आपको रिवीजन के टाइम में ज़्यादा फायदा करेगा, ठीक है।
हो गया सर।
हो गया, चलो तो आ, अगला हमारा टॉपिक क्या है, three configurations of a transistor. मैं आपको एनपीएन ट्रांजिस्टर के कराऊंगा, पीएनपी के बस बैटरी उल्टी कर दीजिएगा, कोई खास उसमें फर्क नहीं है, ठीक है, कोई दिक्कत? तो पहला है common base, common base configuration. Sir common base configuration कैसा होता है, वो तो हमने बना रखा है ना अभी ऑलरेडी। सबसे पहले तो एनपीएन ट्रांजिस्टर बना लो जिसमें बेस को नीचे बना लो, ये हो गया एनपीएन ट्रांजिस्टर। ये एन है, ये पी है, ये एन है, ये हेल्प करता है, जितना लिखोगे ना ये सब चीज़ें, एमीटर, बेस, कलेक्टर हेल्प करता है। नहीं तो एकदम से वायर जब कनेक्ट करने जाऊंगा ना तो सोचना पड़ता है कि कौन सा कलेक्टर है, वो एन है कि पी है, समझ में आई बात? ये लिख लोगे छोटा छोटा आपके हेल्प के लिए, लिखने लिखना जरूरी नहीं है, ये अंडरस्टूड है इस सिंबल से कि क्या मतलब है इसका, ठीक है। चलो <clears throat> तो ये अपना कॉन्फ़िगरेशन हो गया है ना। अब क्या करेंगे सर, ये अपना कॉन्फ़िगरेशन नहीं, अपना ट्रांजिस्टर हो गया। मैं गोला नहीं बना रहा हूँ क्योंकि गोला बनाने से सिर्फ कंफ्यूजन होता है और कुछ नहीं होता, ठीक है। बट आप लोगों को बनाने की आदत डालनी है, ठीक है। मैं समझा रहा हूँ तो इसलिए मैं गोला बनाए बिना समझा रहा हूँ। अब देखो क्या होगा, क्योंकि मेरे को एमीटर और बेस को, एमीटर बेस जंक्शन कैसा करना है, मुझे फॉरवर्ड बायस करना, हम ऑलरेडी कर चुके हैं काम। एमीटर पे कैसा लगेगा, ऐसे लगेगा बैटरी की नहीं? बताइए।
उल्टा है।
उल्टा है, सही बोल रहा। बैटरी कैसे लगेगी? ऐसे। और यहाँ पर क्या करना है, कलेक्टर को, कलेक्टर एन है, रिवर्स बायस करना है तो कलेक्टर पे पॉजिटिव टर्मिनल मार देना है, ठीक है। ये हो गया आपका कॉमन बेस। किसी को दिक्कत? दूसरा है कॉमन एमीटर। क्या नाम है इसका? Common emitter. This is most commonly used. सबसे ज़्यादा हम लोग कॉमन एमीटर कॉन्फ़िगरेशन ही यूज़ करते हैं किसी भी ट्रांजिस्टर का। आ, इसमें क्या है, फिर से पहले ट्रांजिस्टर बनाते हैं, क्योंकि मेरे को एमीटर को कॉमन करना है ना, इसलिए मैं एमीटर नीचे बनाऊंगा, और क्योंकि एन पी एन है, अंदर इलेक्ट्रॉन जाएगा एमीटर से, इसलिए करंट बाहर आएगा। या अब तो सिंबल में दिक्कत नहीं हो रही ना, समझ में आ रहा है सिंबल की नहीं? बोलिए। ये आपका एमीटर है, ये आपका बेस है, ये आपका कलेक्टर है, ये एन है, ये पी है, ये एन है। ये लिखने से बहुत फ़ायदा होता है बैटरी कनेक्ट करने में, ठीक है। यहाँ क्या करेंगे बताइए, ये कौन सा जंक्शन है? हम्म, क्या ये पी एन जंक्शन है और क्या ये एमीटर बेस जंक्शन है? इसको कैसा बायस करना है, फॉरवर्ड के रिवर्स?
रिवर्स।
एमीटर बेस को रिवर्स करते हैं, एमीटर तो मेन है ना बेटा, उसको तो हमेशा फॉरवर्ड रखोगे ना,
हाँ।
तो फॉरवर्ड मतलब एन की साइड में छोटा और पी की साइड में बड़ा, राइट? राइट या रॉन्ग? लेट से फाइव वोल्ट की बैटरी मैं आपको समझाने के लिए कह रहा हूँ। इसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ पे, यहाँ पे क्या करना है, कलेक्टर बेस को रिवर्स बायस करना है, कलेक्टर बेस को रिवर्स बायस करना है सर। इसके लिए क्या होना चाहिए, कलेक्टर एन है, इसका पोटेंशियल पी से ज़्यादा होना चाहिए, है ना? ज़्यादा होना चाहिए कि नहीं बताओ?
बोलना यार। तो क्या ये बैटरी काम कर जाएगी हमारा? नहीं सर, ये भी फाइव वोल्ट, ये भी फाइव वोल्ट, तो दोनों का पोटेंशियल तो बराबर हो गया। हमें इसका पोटेंशियल इससे ज़्यादा करना है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ बड़ी बैटरी लगा देंगे। समझ में आया कि नहीं? ये समझ में आया? अरे ये पार्ट समझ में आया कि नहीं, बता दो एक बार। नहीं आया तो बोलो ना भाई।
सर आप डायग्राम टेढ़ा क्यों बना रहे हैं?
टेढ़ा कौन?
जैसे कॉमन बेस में था ना वैसे।
ना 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 ना, ऐसे ही बना देंगे, बुक में भी ऐसे ही मिलेगा, एग्जाम में भी ऐसे ही मिलेगा। ठीक है
तो वो वैसा क्यों है?
बेटा, हम लोग जो कॉमन वाला उसको बीच में रखना चाहते हैं ना,
अच्छा हाँ हाँ।
ठीक है। बाकी कोई कंफ्यूजन नहीं ना बायसिंग में?
है सर, नहीं समझ आया।
देखो ये है एमीटर बेस जंक्शन, राइट? नहीं समझ में आया तो हाँ ना बोलोगे तब समझ में आएगा, नहीं तो नहीं समझ में आएगा। ये है emitter base junction, yes और नो?
Yes sir.
मुझे क्या करना है, एमीटर बेस जंक्शन को कैसा बायस करना है, फॉरवर्ड के रिवर्स?
फॉरवर्ड।
फॉरवर्ड करना है। तो एन साइड पे मैंने नेगेटिव टर्मिनल लगाया, पी साइड पे मैंने पॉजिटिव टर्मिनल लगाया, राइट? तो ये ये तो फॉरवर्ड बायस हो गया, इसमें कोई आपत्ति नहीं है।
हाँ।
अब ये कौन सा जंक्शन है? Base collector junction.
हाँ।
इसको क्या करना है, रिवर्स बायस करना है।
रिवर्स। हाँ।
मतलब एन का पोटेंशियल पी से ज़्यादा होना चाहिए, मतलब कलेक्टर का पोटेंशियल बेस से ज़्यादा होना चाहिए, यस और नो? अब समझिए, अगर ये फाइव वोल्ट की बैटरी है, यहाँ का पोटेंशियल जीरो है, तो यहाँ का फाइव ऑलरेडी है, तो यहाँ का पोटेंशियल मुझे फाइव से ज़्यादा चाहिए ना,
यस सर। हाँ सर, समझ गए।
तो इसलिए मैंने बड़ी बैटरी लगा दी, टेन वोल्ट की लगा दी, ठीक है।
मतलब ये फाइव वोल्ट टेन वोल्ट सिर्फ इंडिकेटर ही है, मतलब यहाँ बड़ी बैटरी लगेगी यहाँ छोटी बैटरी लगेगी, ये समझ में आना चाहिए। मतलब बेसिकली यहाँ का जो पोटेंशियल डिफरेंस है बड़ा होना चाहिए इन कंपेरिजन टू यहाँ का पोटेंशियल, सॉरी यहाँ का पोटेंशियल डिफरेंस बड़ा होना चाहिए इन कंपेरिजन टू यहाँ का पोटेंशियल डिफरेंस। ओके,
Yes sir.
आगे बढ़ूँ, आगे बढ़ूँ।
हाँ सर।
कॉमन कलेक्टर में क्या होगा? देखो पहले हमेशा ना हम कोशिश करते हैं एमीटर और बेस को कलेक्ट करने कनेक्ट करने की, पर दिक्कत क्या है कि एमिशन और बेस डायरेक्टली कनेक्टेड है ही नहीं, बीच में रखा हुआ कलेक्ट कलेक्टर। तो पहले कलेक्टर बेस को कनेक्ट करना ही पड़ेगा, हमारे पास मजबूरी नहीं है हमें, हाँ, मजबूरी हमारी, हाँ है ना। अब कलेक्टर कैसा है, एन है, बेस कैसा है, पी है, और एमीटर कैसा है, एन है। तो हमें कलेक्टर बेस जंक्शन को कैसे कनेक्ट करना है, फॉरवर्ड के रिवर्स?
Reverse.
रिवर्स करना है। तो हम लोग क्या करेंगे मालूम है, यहाँ पे पी में नेगेटिव टर्मिनल और एन में पॉजिटिव पॉजिटिव टर्मिनल ऐसे करके हमने लगा दिया। कोई दिक्कत किसी को? हम्म, कोई दिक्कत है?
No sir.
सही हुआ ना, रिवर्स बायस हो गया ना ये? बुक में उल्टा क्यों दे रखा है यार, बुक में गलत है। इसके बाद क्या होगा, ये जो इमीटर बेस जंक्शन है इसको हमें फॉरवर्ड बायस करना है, मतलब एन का पोटेंशियल इस पी से और कम होना चाहिए, राइट। समझिए अगर यहाँ का पोटेंशियल जीरो है तो यहाँ का ऑलरेडी माइनस पाँच हो चुका है, है ना, तो इसका माइनस दस करना है, तो हम क्या करेंगे, इस तरीके से कनेक्ट करेंगे। आपकी जो मतलब मेरे पास जो वर्जन है आपके एस एल अरोड़ा का, उसमें मिस्टेक है, मुझे हालांकि मेरी बहुत पुरानी बुक है और मैंने आज ही रियलाइज़ किया कि उसमें गलती है, ठीक है। तो <clears throat> पढ़ते वक्त ध्यान रखना, कनेक्शन ऐसे होगा। ओके बेटा, कोई दिक्कत?
बैटरी कैसे कनेक्ट करते हैं इसी में एक क्लास चली गई है, राइट।
सर ये सेकंड वाला बैटरी उल्टा नहीं होगा? बड़ा वाला।
इसको कैसा बायस करना है, फॉरवर्ड फॉरवर्ड बायस करना है कि रिवर्स बायस करना है?
एमिटर बेस है तो फॉरवर्ड।
फॉरवर्ड करना है तो मतलब एन का पोटेंशियल कम होना चाहिए ना,
हाँ।
तो यहाँ नेगेटिव टर्मिनल लगाओगे ना, यहाँ माइनस पाँच है तो यहाँ उससे और कम करना है तो माइनस दस करना पड़ेगा, राइट।
अच्छा हाँ। हाँ सर।
अब देखो ये मैंने बहुत ही बेसिक लेवल पे कनेक्शन करवाया है, अभी इसमें और भी चीज़ें हैं जो मैं थोड़ी देर में या अगली क्लास में बताऊंगा। अभी तो मैं बस एक और रिलेशन लगा के आज की क्लास में इससे ज़्यादा नहीं कराऊंगा, क्योंकि मेरे ख्याल से ऑलरेडी इन्फॉर्मेशन काफ़ी हो चुकी है आज एक क्लास के हिसाब से। हाँ या ना, बोलो। ये इसका अगला टॉपिक जो आएगा उसमें अपने आप में लंबी चौड़ी कहानी हो जाएगी, लंबी चौड़ी थ्योरी हो जाएगी, परेशान हो जाओगे आप लोग। और अगली क्लास इस पूरे चैप्टर की सबसे मेन क्लास होगी। आज की क्लास अगर समझ में आए तो कल की क्लास समझ पढ़, सुन में पढ़ भी पाओगे, नहीं तो कल की क्लास में पढ़ ही नहीं सकते, ठीक है। तो एक बार फिर से रिवीजन कर लेना, ठीक। और अगली क्लास थोड़ी डिफ़िकल्ट भी होगी, और हो सकता है मुझे अगली क्लास डेढ़ घंटे की जगह पूरे दो घंटे खींचनी पड़ जाए, क्योंकि जो टॉपिक्स हैं वो ऐसे इंटरलिंक्ड है और इतने लंबे हैं कि लंबी क्लास शायद लेनी पड़ जाए, दो घंटे से ऊपर भी जा सकती है, ठीक है, ओके। अभी एक चीज़ और पढ़ लेते हैं, वो जो हमने अल्फ़ा और बीटा पढ़ा था ना, उनके बीच में थोड़ा सा रिलेशन देख लेते हैं, ठीक है। Relation between alpha and beta. भगवान जाने क्यों जिसने भी किताब लिखी है वो सोचा क्यों नहीं जीवन में कुछ अपने फॉर्मूला रट के क्यों फॉर्मूला लिख दिया उसने, मुझे नहीं मालूम। उसने लिखा है हर बुक में, ये ऐसा नहीं कि सिर्फ एक ही बुक में, हर बुक में, एनसीईआरटी में भी और हर बुक में, alpha is equal to beta upon one plus beta, अच्छा, and beta is equal to alpha upon one minus alpha. यार इसको याद करने बच्चा परेशान हुआ कि नहीं होगा?
हम्म,
हाँ सर होगा।
मतलब आई डोंट लाइक इट। हमने बोला यार बड़ा सिंपल सी चीज़ है, मेरा अल्फा डिफाइंड है क्या, आई सी बाय आई ई, और बीटा डिफाइंड है क्या, बीटा कैसे डिफाइंड है, I C by I B, right.
I
B.
यार दोनों का ना दिक्कत क्या है कि दोनों का न्यूमरेटर सेम है, काश डिनोमिनेटर सेम होता हम आसानी से रिलेशन निकाल पाते। हाँ या ना? क्या पसंद है, ऐसे नंबर्स को ऐड सब्ट्रैक्ट करना जिसका डिनोमिनेटर सेम है या ऐसे नंबर्स को जिसका न्यूमरेटर सेम है?
डिनोमिनेटर।
उल्टा कर देंगे।
तो क्या करेंगे, यहाँ पे वन बाय अल्फा निकाल लेंगे, I E I E by I C, और यहाँ पे क्या निकाल लेंगे, वन बाय बीटा, क्या हो जाएगा ये आई बी बाय आई सी। थोड़ा सा सोचने वाली बात है, राइट? हाँ या ना? बोलिए।
हाँ सर।
अब बताइए मुझे, क्या मुझे ये पता है, क्या मुझे ये पता है कि आई ई जो है वो आई बी प्लस आई सी के बराबर है? क्योंकि सर इमीटर से जो करंट गया वही तो दोनों में डिस्ट्रीब्यूट हुआ है, यस और नो?
यस।
मेरे पास यहाँ आई बी है, आई ई है और नीचे आई सी है। अगर मैं आई बी और आई ई से आई सी निकाल बना सकता हूँ कि yes sir, I E minus I B is I C, हाँ है ना? तो अगर मैं वन में से टू को सब्ट्रैक्ट करूँ तो मुझे क्या मिलेगा sir, one by alpha minus one by beta is equal to one. अरे बाप रे, इतना सिंपल रिलेशन है, है ना? और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, इसको डिराइव करना कितना आसान है। अब ये मत बोलना सर कि वो ज़्यादा अच्छा था, मेरे अंदर कुछ मर जाएगा।
नहीं सर, ये ज़्यादा अच्छा है।
चलो ठीक है, चलो फिर आज की क्लास में यहीं पे ख़त्म कर रहा हूँ। नेक्स्ट क्लास मैं बोल रहा हूँ काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इनफैक्ट आज की क्लास ही उतनी इंपॉर्टेंट थी जितनी नेक्स्ट क्लास है, क्योंकि आज की क्लास के बिना नेक्स्ट क्लास समझ में आएगी नहीं। पर नेक्स्ट क्लास में हम लोग सच में बहुत अंदर घुसेंगे इस सेमीकंडक्टर चैप्टर के बहुत डीप कॉन्सेप्ट्स को समझने की कोशिश करेंगे नेक्स्ट क्लास में, ठीक है? और अगली दो क्लासेस में मेरे ख्याल से ये चैप्टर ख़त्म हो जाना चाहिए।
सर सर रे ऑप्टिक्स में एक पार्ट था ना वो v square by u square is equal to d v by d u वाला।
हाँ बेटा। हम्म।
सर वो one by v plus one by u is equal to one by f को डिफरेंशिएट करके डिराइव होगा।
हाँ वैसे तो करा है अपन ने क्लास में।
सर लेकिन वन बाई एफ कांस्टेंट हो जाएगा तो वो तो जीरो हो जाएगा ना।
हाँ तो इसलिए तो इसलिए तो एफ नहीं आता आंसर में।
अच्छा ठीक है सर।
ठीक है, चलो कॉपी हो गया,
हाँ सर.
मीटिंग एंड कर दूँ?
Yes sir, thank you sir.
Thank you sir.
Thank you बेटा, Thank you बेटा।